तो लियो की ट्रेलर एक एक करके सब के ऊपर बात करते हैं नमबर वन हम बर्फिल वाले जगह को देखते हैं जो कि हिमाचल प्रदेश है जहां पाइन पैलेस रेजॉट में कुछ धुआ उठते हुवे देख सकते हैं और साथ ही लोग नीचे अफरात अफी मचा रहे होते हैं पाइन देख सकते हैं एंड साथ ही इसके पिछे पुलीस वाला भी खड़ा है So what I think कि this would be a case of firing gone wrong जिसकी वज़े से लियो को as a traitor घोसित कर दिया जाएगा and he'll be forced to leave the state Number 4 यहाँ पर तुम कुछ लोगों को खड़े हुए देख सकते हो जो कहीं जाने के लिए ready है but ध्यान देना कि cars पर Tamil Nadu की number plate है जो इसको वह घर वाले sequence से बिलकुल अलग कर देती है meaning this would be another car chase scene and यहाँ इस factory को याद रखना क्योंकि आगे चलकर हम इसकी उपर बात करेंगे Number 5 तो इस gate पर तुम चॉकलेट लिखा हुआ देख सकते हो जो हमने टीजर में भी देखा था कि लिए किसी चॉकलेट फैक्टरी में है and I think यह लिए नहीं एंटोनी दास की चॉकलेट फैक्टरी होगी Number 6 हम यहाँ इगल की statue को देखते हैं जो की विक्रम की थी but since लिए को snake से signify किया जा रहा है उसके hunter को eagle से signify करना कोई गलत बात नहीं है Number 7 तो Leo जब हिमाचल से जाड़ा होता है तो उसकी pick टीक हो रही होती है और यह देखकर हमें नहीं लगता है कि वो arrested है also उसके साथ उसकी बेटी भी है and अगर तुम थोड़ा सा और ध्यान दोगे तो उसकी wife भी देखने को मिलेगी so with family वो लोग वहां से move कर रहे हैं वापस Tamil Nadu में जो कि probably movie के third act की beginning हो सकती है और third act की ending तो third act की ending कहने के पीछे का एक reason है जो कि मैं आगे चल कर तुम लोगों के साथ discuss करूँगा Number 8 Now एक line आता है जान लियो कहता है कि वो किसी की तरह दिखता है एंड एक जगा एंतन भी में संग करता है कि वो दुनिया उस्टांग को बेवकूफ बगड़ा बगड़ा बना देगा तुमको याद होगा तो थोड़े वाइल जा सकते हैं और चांसे हैं कि movie में एक्चुली लियो का double roll होगा then it would make some sense इल्स उसकी accident वाला मामला भी हो सकता है जो कि हमने trailer के starting में देखा था तो तुमको क्या लगता है कामेंट्स में बताओ नमबर 9 कार्चेस वाली सी हिमाचब में होगी योगि तुम यहाँ बोड़ पर चंदीगर, न्यू दली यह सब लिखा हुआ देख सकते हो रैसे बोड़ को rest in peace नमबर 10 तुम यहाँ पर लियो को कार्च के उपर fire करता हुआ देख सकते हो जो बताती है कि कार्च के आने की खबर लगने के बाद वो हिमाचब वाले घर में कार्च से पहले पहुँचेगा and at least उन कार्च को रोकने की कोशिश भी करेगा जो just makes sense कि वहाँ पर वो अपनी बेटी को और अपनी फैमिली को प्रोटेट करने के लिए जा रहा है नमबर 11 यह जो फैक्टरी है जिसमें आग लगी हुई है तो यह तमिलनाडू वाली फैक्टरी है जैसे कि मैंने पहले कहा था कि याद रखना तो आई थिंग कि लियो यहां आकर विलन्स को मार देगा and इसको आग लगाएगा which will be the end of second act of the movie and वहाँ से वो हिमाचल चला जाएगा which will start the third act of the movie and वहाँ से आगे चीज़े continue होंगी संजीदत्य केरेक्टर आएगा and फिर उसे वहाँ पे दोने की कोशिश करेगा खैर मेरी थियोरी यह है and तुम अपने थॉट्स कमेंट्स में बताना मत बूलना and ऐसी ब्लेकडाउंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मैं मिलूंगा तुम्हें अगले वीडियो में तब ते के लिए keep loving your near and dear ones वैसे मैं खुद को कौन से जानवर से denote करूँ humans based है तो tiger का message जाने के लिए right में click करे and कुछ random के लिए नीचे click करे